आज हम बनाएंगे राजस्थान में फ़ेमस, जो पूरे देश की अब पसंदीदा हो गई है, वो है बाटियाँ। तो जी हाँ, मैं आपको बताऊंगी दो तरीके से बाटियाँ बनाना। और बहुत आप देख सकते हो बाटी जो है हमारी कितनी खुली खुली बनी है। और ये बाट, अच्छी बाटियों का ना निशानी होती है। अगर आपकी बाटियाँ सेकते समय इस तरीके से खुलती हैं, इसका मतलब आपकी बाटियाँ ना बहुत परफेक्ट बनी हैं। ये अंदर तक घी को एब्जॉर्व करेंगी और अंदर तक सिकेंगी। तो मैं दो तरीके से आज आपको बाटियाँ बनाना बताऊंगी। recipe को पूरा देखिएगा और चैनल अगर चैनल पर बने रहिएगा। अगर आपको रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करिएगा। तो आइए देखते हैं कि बाटियाँ, परफेक्ट बाटियाँ कैसे बनाई जाती हैं।
Hello everyone, welcome to Roopali's kitchen cooking and baking. और मैं हूँ रूपाली और मेरे साथ मिलकर बनाते हैं ये मज़ेदार सी recipe को। बट उससे पहले अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि टाइम पे सारे नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो आइए देखते हैं आज की recipe कैसे बनाते हैं।
तो चलिए परफेक्ट बाटियाँ बनाने के लिए परफेक्ट तरीके से डो लगा लेते हैं। तो इसके लिए हमने लिया है तीन कटोरी गेहूं का आटा और इसमें हम डालेंगे दो से तीन चम्मच करीब बेसन। तो इससे बाटियाँ जो ना बहुत सोंधी बनती हैं, टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और साथ में दो स्पून भर के हमने डाली है सूजी बारीक वाली और साथ में एक स्पून भर के अजवाइन हाथों से क्रश करके मैंने ऐड कर लेना है। और फिर इसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ चुटकी भर कलौंजी, जिसे मंगरेला भी बोलते हैं। ये टोटली ऑप्शनल है, लेकिन आप डालेंगे तो टेस्ट जो है ना बहुत अच्छा आएगा। अब इन सब के बाद हम इसमें डालेंगे वन फोर्थ स्पून भर के बेकिंग सोडा। ये बहुत ज़रूरी है, आपकी बाटियाँ इससे बहुत फूली फूली और बहुत खुल के बनती हैं। साथ में तीन चम्मच करीब हम इसमें डालेंगे मोइन और स्वाद अनुसार नमक। इन सब चीज़ों को डालने के बाद हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे हाथों से। तो देखिए मैंने अच्छे से मोइन दे दिया है और आटा जो हमारा इस तरीके से बंध रहा है। हमें बहुत ज़्यादा आटे को नहीं बांधना है, हल्का बस इस तरीके से बनना शुरू हो गया हमारा आटा। अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा नॉर्मल पानी डालकर एक नॉर्मल डो तैयार कर लेंगे। तो याद रखिए जब भी आप बाटी बनाएंगे तो आटा आपका बहुत गीला नहीं होना चाहिए और बहुत बहुत सख्त भी नहीं होना चाहिए। नॉर्मल कंसिस्टेंसी का आटा हम लगाएंगे, जैसे हम पूड़ी का लगाते हैं उससे थोड़ा और हमें ज़्यादा ही टाइट रखना है, बट बहुत टाइट नहीं रखेंगे। इस तरीके का आटा मैंने लगा लिया है। अब हम इसे ढक कर रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे दस से पंद्रह मिनट के लिए। फिर इसके बाद हम बाटियाँ तैयार करेंगे। तो ये देखिए पंद्रह मिनट बाद मैं आटे को इस तरीके से मैंने निकाला है। और आपने एक चीज़ ध्यान दी होगी कि मैंने आटे को बहुत ज़्यादा स्मूथ नहीं किया है, मसला नहीं है मैंने। तो आप जब भी बाटियाँ लगाएं इस बात का ध्यान रखें कि आटे को बहुत ज़्यादा आपको मसलना नहीं है, क्योंकि आटे में जितनी ज़्यादा लाइनें होंगी, जितना क्रैक्स होंगे, बाटियाँ उतनी ही अच्छी आपकी अंदर तक सीखेंगी। तो ये देखिए मैंने रोल किया है, तो इस तरीके से रोल किया है कि इसमें लाइन से लाइन जो है अभी भी बन रही हैं। बहुत ज़्यादा स्मूथ गोले हमने तैयार नहीं किए हैं, तो आपको हल्के हाथों से इस तरीके से रोल करते हुए तैयार करना है। और ये जो लाइन है ये बहुत काम की है, क्योंकि सिकते समय ये बाटियों को बहुत हेल्प करती हैं अंदर तक सिकने के लिए, और अंदर तक आपकी बाटियाँ सिक के बहुत अच्छी बनाई बनेंगी। देखिए अब मैंने ओवन को गर्म कर लिया। तो पहला तरीका है हमारा ओवन में बाटियाँ बनाना। तो इसके लिए मैंने गैस पर गैस तंदूर ओवन को गर्म कर लिया है और अब हमें इसमें सारी बाटियाँ एक साथ लगा दूँगी। तो इस तरीके से आपने सारी बाटियाँ सेट कर देनी है। फिर इसके बाद हम इसे एकदम लो फ्लेम पर ढक कर दस पाँच से पाँच से छः मिनट के लिए छोड़ देंगे। देखिए हमारी एक तरफ से बाटियाँ सिक गई हैं। तो अब हमें हर हर बाटी को एक एक करके आपको इस तरीके से पलटा लेना है ताकि बाटियाँ जो है दूसरी तरफ से भी सिक जाएं। और ध्यान देने वाली बात यह है कि आप देख सकते हो मेरी बाटियाँ सिकते सिकते खुलना शुरू हुई हैं, जो बहुत अच्छी बाटियाँ बनने की एक निशानी होती है। तो अब हम इसे फिर से ढक लेंगे और इसे इसी तरीके से हमें पाँच से दस मिनट पकाना है लो फ्लेम पर। बीच-बीच में हमें बाटियों को इस तरीके से खोलकर पलटाते रहना है ताकि चारों ओर से बाटियाँ हमारी पक जाए, कहीं से भी बाटियाँ कच्ची ना हो। ये देखिए जो बाटियाँ हमारी सिक गई हैं बढ़िया तरीके से, तो मैं उसे निकाल लूँगी। देखिए कितनी परफेक्ट बाटियाँ कलर में बनके तैयार हुई हैं और कितनी ज़्यादा खुल गई हैं बाटियाँ, बहुत अच्छी बाटियाँ बनी हैं। तो आप इस तरीके से एक बार आप बाटियों को बनाइए, आपकी बाटियाँ भी इतनी ही टेस्टी बनेंगी। तो ये देखिए अब मैं सारी जो बाटियाँ हमारी सिकी नहीं है मैं उसे बीच में कर देती हूँ। तो उससे क्या होगा, सारी बाटियाँ बीच में करने से अच्छे से इसमें फ्लेम लगेगा। अब दूसरा तरीका हमारा, आ, ये अप्पे में, हम अप्पे मेकर में बाटियाँ बनाएंगे। अगर आपके पास तंदूर नहीं है, ओवन नहीं है, तो मैंने अप्पे मेकर को गरम कर लिया है और इसे हल्का सा तेल लगाकर ग्रीस कर लिया है और इस तरीके से आपको इसमें बाटियाँ सेट कर देनी है। ये देखिए, तो इस तरीके से सेट करने के बाद इसे लो फ्लेम पर, एकदम लो फ्लेम पर हम ढाँक देंगे और बीच-बीच में खोल, इसे चेक करते रहेंगे। तो बीच-बीच में ओपन करके हम इसे इस तरीके से पलटा लेंगे ताकि ये बाटियाँ सब जगह से इक्वली सिक के तैयार हो जाएं, कहीं से भी ये कच्ची ना रहें। तो जब आप ये अप्पे मेकर में बाटियाँ बनाएंगे तो आप इसे बहुत फ्रिक्वेंटली ओपन करके और पलटते जाइएगा, अदरवाइज़ एक तरफ से बाटियाँ आपकी पूरी जल जाएंगी और दूसरी तरफ से कच्ची रह जाएंगी। तो आपको बहुत फ्रिक्वेंटली इसे हर एक सेकेंड में ओपन करना है इस तरीके से और पलटा के चारों ओर से सेकना है। तो ये देखिए मैं कितनी जल्दी जल्दी बाटियों को ओपन करके चेक करती जा रही हूँ और जहाँ से ये कच्ची है वहाँ मैं पलटा के इसे सेकने की कोशिश कर रही हूँ। तो ये देखिए हमारी बाटियाँ जो है ना अब फाइनली बन के कितनी बढ़िया तैयार हुई हैं। आप देख सकते हो कितनी टेस्टी, और इसमें भी आप देखो बाटियों में कितनी लाइन आई है। तो अगर आपका बाटियों का डो आपने सही लगाया है ना और सही एक एक पॉइंट आपने ध्यान से सुने हैं तो आपकी बाटियाँ हमेशा हमेशा परफेक्ट बनेंगी। ये देखिए कितनी प्यारी कलर में बाटियाँ बनके सिक के तैयार हुई हैं। तो फटाफट से हम इसे घी में डोबते हैं, क्योंकि बिना घी के तो बाटियाँ अधूरी लगती हैं। बाटियों का असली मज़ा तो ना घी में इसे इस तरीके से डोब के खाने में ही आता है। तो ये देखिए मैंने सारी बाटियों को इस तरीके से घी में डोब लिया है और इस तरीके से आप एक मिनट के लिए डालिए और फिर निकाल लीजिए, ताकि ये जितना घी ऑब्जर्व कर एब्जॉर्ब कर लेंगी उतनी ही टेस्टी बनेंगी। तो फटाफट से मैंने प्लेटिंग कर ली है बाटियों के लिए। और अगर आपको दाल और लहसुन की चटनी की recipe देखना है तो ऊपर आई बटन में आपको लिंक मिल जाएगा या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आप इसकी recipe को देख सकते हैं, वहाँ पे भी वीडियो का लिंक आपको मिल जाएगा। तो ये देखिए मैंने दोनों तरह की बाटियों को दोनों तरह की प्लेटिंग कर ली है। वो मैं आपको ओपन करके दिखाती हूँ। वाह, है ना कितनी परफेक्ट अंदर तक घी को इन्होंने पी लिया है और ये बहुत मज़ेदार बन के तैयार हुई हैं। तो एक बार मेरे तरीके से बाटियों को बनाइए और ये राजस्थानी थाली को इंजॉय इंजॉय करिए। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो।